नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका india deepotsav news में। दोस्तों आज हम उत्तर प्रदेश के फतेहपुर ज़िले में और यहाँ पे पलटू डेरा गांव में यहाँ पे आए हुए हैं। तो दोस्तों हम यहाँ आए थे, जो यहाँ पे एक प्रोग्राम था, निमंत्रण था, उसी में आए थे। तो हम यहाँ कुछ जो महिलाएं हैं, जो माताजी हैं, उनसे कुछ बात करेंगे और यहाँ की कुछ इस गांव की हकीकत जानेंगे, क्योंकि ये गांव पहले एक ही घर से शुरू हुआ था और हर गांव की कहानी ऐसी होती है कि कुछ ना कुछ उस गांव की हकीकत होती है। चाहे तो कोई शहर हो, जैसे बम्बई है, दिल्ली है, कलकत्ता है, कोई भी इतने बड़े बड़े शहर है, उनकी भी एक हकीकत होती है। इस गांव में आए हैं जो पलटू डेरा में, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कि यहाँ के माताएं, बहनें और बेटी हैं, छोटी छोटी बच्चियाँ भी हैं। आज हम उनसे बात करेंगे। सबसे पहले हम यहाँ पे ए, माता जी यहाँ पे खड़ी हुई हैं, तो उनसे पूछेंगे। क्या नाम है माता जी आपका?
मोर नाम चमेली।
अच्छा, तो ये कौन सा गांव कौन सा है? ये पलटू डेरा है।
पलटू डेरा।
यहाँ कुछ प्रोग्राम था रात को, तो उसी में सब लोग आए हुए हैं।
हमारी माँ का पितरन मिलायन है।
अच्छा, आपकी माता जी का जो है पितरन मिला है, तो क्या नाम का माता जी का?
हाँ कौशल्या।
कौशल्या नाम था माता जी का।
हाँ नौते आई हैं।
अच्छा, निमंत्रण में आई थी सब। और यहाँ पे जो मतलब उनके कौशल्या, क्या नाम था माता जी का आपके?
अम्मा के मोरी मम्मा हाँ कौशल्या नाम था हाँ।
हाँ, कौशल्या नाम था ना। अच्छा अच्छा, और माता जी आपका नाम क्या है?
मितली।
आपका गांव कौन सा है?
पलटू डेरा। अवगासी अवगासी हाँ अवगासी निमंत्रण में आवा।
अच्छा, यहाँ आए हुए हैं। आओ आओ। अच्छा अच्छा, ये कहाँ पड़ता है उगासी?
अवगासी बांदा जिला।
बांदा जिले में पड़ता है और ये फतेहपुर जिला है। तो यहाँ आप भी उसी मतलब निमंत्रण में आए थे?
हाँ माई के तेरही मिलायन।
अच्छा
तेरही के वह कहने पितरा मिलायन है।
अच्छा, जो पितर जो ये पितर बाबा यहाँ कहे जाते हैं, उसी में इनका जो है ए, और आपका नाम क्या है माता जी?
सीताली।
हाँ, तो आप भी उसी में आए हैं।
हाँ।
आपका कौन सा गांव लगता है?
गाजीपुर।
गाजीपुर लगता है।
हाँ।
तो आपकी कौन थी कौशल्या जी?
कौशल्या जी हमार माई।
अच्छा, आप इनकी जो है ए, मामी थी। आपका नाम क्या है माता जी?
फूलकली।
फूल कली। आपका कौन सा गांव लगता है?
फतेहपुर राधा नगर।
राधा नगर। आप भी उसी निमंत्रण में आए हैं?
हाँ वही में।
अच्छा, तो आपकी कौन लगती थी?
और माता जी।
अच्छा, आपकी भी माता जी। कितनी बहनें हैं आप?
और दुई बहनें हैं चमेली फूलकली।
अच्छा, जो जो कौशल्या जी हैं जिनका स्वर्गवास हो चुका था और पितरन मिलने के निमंत्रण में सब आए थे, तो उनकी दो बेटियां हैं, जिनका एक का नाम है चमेली देवी और दूसरी है ये फूलकली जय देवी हैं, जो ये फतेहपुर में हैं।
कली।
और बड़ी जो हैं चमेली देवी हैं जो, तो वो चिल्ला गांव उनका लगता है। और हम आगे यहाँ महिलाएं हैं। आपका नाम क्या है माता जी?
पच्ची।
पच्ची नाम है। आपका गांव कौन सा है?
फतेहपुर।
फतेहपुर लगता है। तो आप भी निमंत्रण में आए हैं?
हाँ। हाँ।
आपका मतलब मायका जैसे कौन सा है? मायका
मायका हमारा सास के मायके आई हन।
अच्छा अच्छा, नहीं मूल गांव जैसे आपकी माता जी का गांव कौन सा है?
चिल्ला।
अच्छा, चिल्ला के हैं, हमारे ही गांव के हैं, रहने वाले हैं। तो आप भी निमंत्रण में आए हैं।
हाँ।
आपके क्या नाम भैया?
दिनेश।
आप कहाँ के रहने वाले?
फतेहपुर।
फतेहपुर के। और आप यहाँ आए थे निमंत्रण में किए?
ना निमंत्रण में ना, नानी के निमंत्रण में।
अच्छा, यहाँ पे और भी कुछ बच्चे हैं। क्या नाम बेटा आपका?
संध्या।
या पढ़ते हो कि नहीं?
पढ़ते हैं।
संध्या नाम, कौन सी क्लास में पढ़ते हो?
चार में।
अच्छा, चौथी क्लास में बच्ची। आपको आ, क्या आता है? एबीसीडी आता है? सुना के सुनाएंगे? हाँ, सुनाइए।
A B C D E F G I J K L M O P Q S T W X Y Z.
तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कि शहर के ही बच्चे नहीं, जो देहात है गांव के भी बच्चे पूरी तरह से होशियार हैं। चौथी क्लास की बच्ची है जो पूरी तरह से ए बी सी डी जो उन्होंने सुनाया। और बहुत सारे बच्चों को हम पहले भी आपको दिखा चुके हैं, तो वहाँ आप देखते हैं कि बहुत सारे बच्चों को कुछ आता नहीं। तो यहाँ देहात में भी, गांव के रूरल गांव में भी अच्छी पढ़ाई होती है। और भी यहाँ पे ये बहन जी खड़ी हैं। क्या नाम बहन जी आपका?
विमलेश कुमारी।
विमलेश, आपका गांव कौन सा है?
निंदोपुर।
निंदवापुर है।
हाँ।
और यहाँ ये गांव
मायका है।
मायका है। अच्छा अच्छा, तो ये आपका मायका है, तो यहाँ निमंत्रण में आए थे?
हाँ। हाँ। हाँ।
अच्छा, अभी तो यहीं अभी रहेंगे, रुकेंगे?
नहीं, जा रहे हैं।
और माता जी कहाँ है आपकी?
यहीं पर हैं।
अरे कहाँ माता जी कहाँ है? आओ आओ इधर आओ। आपका क्या नाम है?
करुणा।
करुइया।
हाँ।
अच्छा, तो ये गांव मतलब आपका गांव कौन सा लगता है?
पलटू डेरा।
अच्छा, ये तो ससुराल है ना।
हाँ।
अब गांव कौन सा है?
बेंदा, बेंदा घाट।
बेंदा गांव है।
हाँ।
तो आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ जो सब महिलाएं हैं, जो कौशल्या जी का जो पितरन मिलवा गया है, उसी के निमंत्रण में यहाँ सब आई हुई थी। तो आपने देखा। और हम यहाँ जो है जो कौशल्या जी की जो बेटियाँ हैं, फूलकली और जो चमेली देवी हैं, उन्हीं से हम बात करेंगे। तो माता जी, आपसे हम ये पूछना चाहते हैं कि और कुछ बताइए, ये जो गांव का हमने सुना है, गांव वालों से कुछ जानकारी मिली है कि ये जो पलटू पलटू डेरा जो गांव पड़ा है, नाम पड़ा है, तो ये पलटू कहते हैं कि आपके ही कोई रिलेशन।
हम हमा बा, बा, हमरे बाबा हमरे बाबा का बाबा हमरे बाबा का राम रतन नाव है।
इधर इधर ये साइड आ जाइए। हाँ,
बाबा राम रतन के बाप का पलटू नाव है। हमरे बाप का छोटा नाव है।
अच्छा, तो आपके पिताजी का नाम क्या था?
छोटा।
अच्छा, पिताजी का नाम इनके छोटा था और बाबा का नाम था राम रतन, और उनके पिताजी का नाम पलटू था।
राम रतन। पलटू।
तो हमने ऐसा सुना है, गांव वालों से बात की थी कि ये पलटू खाली पहले उन्हीं का घर था, एक ही घर था।
एक घर था।
तो यहाँ पे कुछ भाई साहब आए हैं, हम उनसे भी बात करेंगे। क्या नाम है सर जी आपका?
जगतपाल नाम है मेरा।
अच्छा सर, आपका गांव कौन सा है?
पलटू डेरा।
अच्छा, तो ये जो कल प्रोग्राम था, तो आप ही के रिलेशन में
जी, हाँ, मेरी माता जो कौशल्या नाम की मेरी परम पूजनीय माता है, उसी के वे मैं पितर देव के कार्यक्रम में कार्यक्रम करवाया था।
अच्छा, अच्छा। आप यहाँ देख सकते हैं हमारे सामने जगतपाल जी हैं जो यहाँ पे इनके विषय में भी हम बहुत कुछ हमने सुना है, तो वो भी हम बात करेंगे, लेकिन इससे पहले हम ये बात करेंगे इनकी ही माता जी थी जिनका नाम कौशल्या जी था। और आप के कि, मतलब कितने भाई हैं आप?
चार भाई हैं और दो बहनें हैं।
हम्म।
सभी परिवार को भांजी हैं और मानदान सभी को हमने बुलवाया आमंत्रित करके।
आपकी बहनों से तो हमने मिला है, यहाँ पे खड़ी हैं, दिखाइए ज़रा उधर, इधर दिखाइए।
जी।
ये फूलकली जी हैं, वो चमेली जी हैं, तो इन्हीं की जो है बहनें हैं।
जी।
आ, तो आप देख सकते हैं, दिखाइए, इधर लाइए ज़रा। तो आपके विषय में हमने सुना है कि जो है आप गाते भी बहुत अच्छा है।
जी। हाँ हाँ, कुछ आशीर्वाद मिला है जो कि संगीतकार हैं और कीर्तन मंडल भी चलता है और अच्छे से गायकी का कार्यक्रम खूब क्षेत्र में कोने कोने में कार्यक्रम होते रहते हैं हमारे।
हमें पता चला जब हम इस गांव में आए थे कि आप कैसियो और गाने से लेके मतलब सिंगिंग और ये
हाँ, हारमोनियम संगत और बड़े अच्छे से कार्यक्रम होते हैं।
क्योंकि हमने वो रात को भी देखा है, आपने देखा होगा हारमोनियम मास्टर जिसका हमने अभी जो, जो हम एक न्यूज़ में दिखा चुके हैं, जो वहाँ पे हारमोनियम मास्टर श्री जगतपाल निषाद जी हैं, तो वो यही हैं। तो बहुत चर्चित नाम रहा है इनका जो हारमोनिया मास्टर जी हैं ये पूरी तरह से, और गायक भी हैं, गाते भी बहुत अच्छा हैं। अब हम रात को इनका जो है पूरा प्रोग्राम शूट किए थे, वो हम आपको दिखाएंगे। और बने रहिएगा चैनल में हमारे दोस्तों। तो यहाँ पे आप के सामने जो है यहाँ से पलटू डेरा से जगतपाल निषाद जी हैं। और बताइए सर, आपके जो ग्रुप था आपका जो
ग्रुप के साथ हमारे मंडल में एक पंचम नाम का कलाकार हमारे पलटू डेरा का बहुत अच्छा पंचम सौ से ही गाता है।
हम्म। अच्छा, अच्छा।
और साथ साथ नाल वादक तो बहुत धुरंधर कलाकार उदित नारायण निषाद जी हैं, जो कि ग्राम बामन तारा करीब अपने जो कि ब्राह्मण तारा लमेटा ग्राम सभा में पड़ता है और पलटू डेरा जो हमारा है गमरी ग्राम सभा में पड़ता है, थाना गाजीपुर जिला फतेहपुर पे सब हैं।
और यहाँ पे इनकी जो एक मतलब टीम थी जो, जो नाटक कंपनी जो नौटंकी जो यहाँ कहा जाता है मतलब उत्तर प्रदेश में, तो एक टाइम में ऐसा सुना है कि बहुत बढ़िया इनकी कंपनी थी और उसमें आला उदल की भी जोड़ी थी और केसरी लाल जी ऐसे, तो आधा उदल, उदल जो बनते थे वो कौन से गांव के हैं?
हाँ, जी। वो हमने माड़ो की लड़ाई बहुत धुआंधार जिले में नाम विख्यात हुआ हमारा, लेकिन नाम उदल का रोल करने वाला भिक्खू प्रसाद जो ग्राम लोहारंगवा का था और मलखान का काम करने वाला दशरथ प्रसाद जी जो कि इस, इस समय होमगार्ड में ड्यूटी परमानेंट हो चुके हैं।
अब आप सुन सकते हैं कि जो मलखान का रोल निभाते थे वो होमगार्ड की नौकरी पा चुके हैं और जो उदल का रोल निभाते थे। वह लोहारगढ़वा एक गांव है, वहाँ के निवासी हैं। अब वो यहाँ बहुत दूर है यहाँ से, नहीं तो कभी अगर मुलाकात होगी तो उनसे भी। तो आप देख सकते हैं कि उत्तर प्रदेश के गांव-गांव में कलाकृति छुपी हुई है। यहाँ पे बहुत अच्छे अच्छे कलाकार हैं, पर यहाँ से क्या है, आपने देखा होगा कि गांव से ही कलाकार निकलते हैं। अब आप अमिताभ बच्चन को देख लीजिए, गोविंदा को देख लीजिए, ऐसे बहुत बहुत जो स्टार हैं फिल्मों में, वो किसी न किसी गांव से ही संबंधित है। तो यहाँ हमारे उत्तर प्रदेश के गांव में भी बहुत सारी कलाकृति छुपी हुई है। आप यहीं पे ये देख सकते हैं जो जगतपाल निषाद जी हैं, ये बहुत ही अच्छे हारमोनियम मास्टर, कैसियो मास्टर हैं। और इनकी जो टीम है पूरी तरह से, वो टीम भी बहुत अच्छे से जो है, अगर इनकी टीम अभी तो खैर बहुत टाइम हो गया, नहीं हम पूरी टीम से मिलवाते हैं आपको। और कभी कोई प्रोग्राम में अगर जाने का मौका मिलेगा तो इनसे हम ए, बात करेंगे।
हाँ, सेवा करने का मौका हमें मिले, क्योंकि अभी मेरी बहनें सब विदाई पे है, मैं विदा कर रहा हूँ सबको, तो मैं शादी कोई कपड़े भी नहीं पहना।
नहीं, बहुत अच्छी बात है। अब यहाँ पे आप एक गौर बात गौर कर सकते हैं कि रामायण में जो कौशल्या जी थी, जिनके चार पुत्र थे, राम, लक्ष्मण, भरत, शत्रुघ्न, जो उनमें चार भाइयों का किरदार निभाया गया, लेकिन कौशल्या जी थी जो उनके राम जिनके पुत्र थे, तो वहाँ भी कौशल्या ही नाम था।
जी।
और हमारे जो इनकी माता जी हैं उनका भी कौशल्या नाम है। तो यहाँ भी उनके उनके तो खुद के चार पुत्र थे पर वहाँ वो भी कौशल्या अपने चारों को ही अपना पुत्र, सब माताएं का इतना जो तालमेल था बहुत अच्छा था।
चार जी,
तो आपने यहाँ देखा कि हम यहाँ आपको और भी जो कलाकार यहाँ मिलेंगे कुछ हम उनसे बात करेंगे। हम यहाँ पे बच्चों से भी बात किया कि वहाँ के बच्चे कितने हो। और कुछ बताइए इस गांव के विषय में, जैसे कि हमने पूछा था, ए, हमने सुना है कि जो ए, जो आपके पिताजी थे वो पीपल के पेड़ कोई लगाए थे, यही पीपल का पेड़ है क्या?
हाँ, ये हमारे बाबा जी का लगाया हुआ।
अच्छा,
राम रतन बाबा का लगाया हुआ था। और एक राम रतन बाबा के तीसरे नंबर पे एक दुखी बाबा था और एक ये राम जीवन बाबा था। तीनों अलग अलग पीपल थे, एक एक नाम से।
अच्छा
तो अब भी वर्तमान में देखो आप सामने खड़े हैं, ये पीपल दूसरे नंबर पे।
अच्छा, इस पीपल का क्या नाम रखा है?
ये पीपल का तो ब्रह्मदेव बाबा के नाम से पूजा होती है।
अच्छा अच्छा अच्छा, तो वो पीपल है लगाए थे बाबा की, ये वाला लगाए थे?
नहीं, ये वाले थे और वो इसके बाद बंटवारा तीनों बाबा में एक एक पीपल का हो गया था।
हाँ, अच्छा अच्छा। अभी आप चार भाई हैं तो सब यही गांव में रहते हैं?
एक भाई मेरा छोटा नौसारी में रह रहा है, शिव भोला निषाद।
क्या नाम है उनका? आप सुन सकते हैं यहाँ से इनके जो छोटे भाई हैं वो नवसारी गुजरात में रहते हैं और बाकी तीन भाई यहीं रहते हैं।
हाँ, छत्रपाल भाई मुझसे छोटा, वो भी अपना सर्विस के बाद रिटायरमेंट करके बाद पेंशन के द्वारा अपने घर में निर्वाह कर रहा है।
अच्छा अच्छा, कहाँ सर्विस करते थे?
वहीं नौसारी पे एक समय जो कि मिल के काम होता था,
अच्छा, ये वही छत्रपाल जी हैं जो पहले ऐसा सुना है कि यहाँ से जब जाते थे तो पूरा गांव छोड़ने के लिए आता था, लड़ी बैलगाड़ी का ऐसा कुछ सिस्टम था पहले।
हाँ हाँ, कोई साधन नहीं था, वही छत्रपाल हैं।
ये वही वही छत्रपाल हैं। तो ये वही छत्रपाल की बात कर रहे हैं जो यहाँ नौसारी यहाँ गांव से पहले व्यक्ति थे जो गुजरात गए थे। उनके एक जोड़ीदार थे, उनका नाम हमें याद नहीं है, होरीलाल नाम था उनका।
होरीलाल हमारा।
उनकी जो जोड़ी थी वो इस गांव से जब जाती थी तो लोगों का यहाँ इसी तरह से तांता लग जाता था, लोगों की भीड़ भीड़।
हाँ, शुरुआत में नवसारी गुजरात मेरा भाई और होरीलाल दो ही गए और तीसरे नंबर पे राम सजन कुआं पार का था। निषाद परिवार में केवल, इसके बाद धीरे धीरे तो सब रिश्तेदार क्षेत्रीय सब कोई वहाँ भरमार हो गया।
तो ऐसे गांव की जो तस्वीरें हैं एक एक, अगर यहाँ से बहुत सारी चीज़ें हैं गांव के अंदर से जो लोगों को जानने को मिलता है, इससे क्या होता है, हमारा आत्मविश्वास बढ़ता है, बहुत कुछ सीखने को मिलता है, बहुत कुछ जानने को मिलता है। इसलिए हम गांव-गांव की तस्वीरें इसी तरह से आपको दिखाते रहेंगे। हर एक गांव की कोई ना कोई कहानी है, कोई ना कोई हकीकत है। जैसे कि आपने यहाँ सुना कि इनके जो पिताजी थे, बाबा जी थे, अब देखो पीता पीपल का पेड़ उन्होंने लगाया था, वहाँ दिखाइए दिखाइए, ये पेड़ भी उन्हीं का लगाया हुआ पेड़ था। और इनका कहना है यहाँ पहले कुछ नहीं था, पूरा खरिहान था ये।
हाँ, इसके बाद पूरा परिवार, जब जब परिवार आधा परिवार इधर भी हो गया और पुरानी बुजुर्ग परिवार जो जो कि डेरा के अंदर है, लेकिन कुल मिलाकर के पलटू डेरा पूरा है।
अब इधर दिखाइए जरा, इधर ले आइए।
दो चार घर भांजे और कुछ संबंधित रह रहे हैं, बाकी परिवार पलटू
हमने हमने यहाँ पे जब दूसरे लोगों से बात की, गांव वालों से, तो आपके घर का खास करके चर्चा हुआ उसमें कि पहले इन्हीं का घर था और ऐसे इकट्ठा रहते थे तो बहुत अच्छा लगता था, लेकिन अब सब अलग-अलग हो गए हैं।
जी।
क्या क्या सच है, कितना सच है इसमें?
सर, सच सही है कि परिवार बढ़ने पर बंटवारे पे अब बिखरा गया। नहीं, पलटू एक था, पलटू के तीन बाबा थे, इसके बाद हमारा अलग अलग परिवार ये, और बड़े हिल मिल के सब पूरा परिवार एक निषाद परिवार अपना बड़े प्यार से।
तो ये पलटू डेरा जो गांव नाम पड़ा है, तो ये पलटू डेरा सिर्फ एक गांव था जिनका नाम था पलटू निषाद। तो वो सिर्फ अकेले, और शायद सुनने को मिला है कोई जौहरपुर गांव था, तो वहाँ के, सही बात है,
हाँ, वो पहले पूर्वजों के वहाँ के रहने वाले थे,
उनके जो पूर्वज थे वो वहाँ के रहने वाले थे, वो यहाँ आए तो एक ही घर था और उनका नाम था पलटू। उसी के उन्हीं के नाम से जो है आज पूरा पलटू डेरा सही जाना जाता है।
जाना जाता है।
और लगभग कितने घर होंगे अभी इस समय?
अब तो इस समय पचास पचपन घर बढ़ हो चुके हैं पलटू डेरा के अंदर।
करीब करीब पचास जो है परिवार यहाँ पे इस सीधा डेरे में जुड़ गया। धीरे धीरे ये विकास करता ही जा रहा है, बढ़ता ही जा रहा है। तो अब और आगे जैसे जैसे समय बढ़ेगा तो ये पूरी तरह से गांव बन जाएगा। तो हमने यहाँ पे आपको दिखाया कि हमने यहाँ जगतपाल जी से बात किया और इनकी बहुत बढ़िया मंडली है जो कंपनी है, और कभी अगर प्रोग्राम रात का प्रोग्राम है वो हम आपको दिखाएंगे। और यहाँ पे हमने सबसे बात किया, देखो इनकी बहन है दो, उनसे बात किया, कौशल्या जी थी, इनकी माता जी थी। आपके पिताजी का क्या नाम था?
पिताजी के, मेरे पिताजी का नाम छोटा प्रसाद, छोटा नाम था।
अच्छा अच्छा,
और चाचा का नाम भागवत था। दो भाई थे हमारे, चाचा भागवत भोले बाबा, जो कि बारह दुआरी मंदिर गया जी का धाम पूजा करवा करके सब ऊपर वाले की कृपा थी, सब अच्छे से परिवार रहे।
हम्म हम्म। अच्छा, भोले बाबा का हम जो कल यहाँ एक मंदिर है उसका हम वीडियो बना रहे थे, वहाँ हम जब लोगों से हमने ए, पूछा था तो ये उन्हीं वही भोले बाबा की आप बात कर रहे हैं तो जिनके नाम से वो मंदिर बना हुआ है।
जी। हाँ, वही भोले बाबा जी।
अच्छा अच्छा।
हाँ, भागवत नाम से, लेकिन भोले बाबा के नाम से प्रसिद्ध हो गए, संत रूप रहे।
हम्म हम्म हम्म। वो भी बहुत चर्चित रहे हैं और हमने सुना है कि वो बच्चों को कुश्ती उश्ती सिखाते थे।
हाँ, पहले के पहलवान थे, इसके बाद संत रूप में भक्त हो गए, फिर संत हो गए, और आज उनके नाम का पूजा पाठ शंकर भोले का स्थान भी हुआ, चारों धाम करवाया
हाँ हाँ। तो वो बच्चों को जो है कुश्ती सिखाते थे। यहाँ पहले दंगल बहुत हुआ करते हैं, यहाँ मेला वेला लगता है, यहाँ पे चारों तरफ शाखा गमरी यही गांव है।
जी।
और यहाँ एक कौन सा मेला यहाँ लगा करता है?
यहाँ बावन मैया का मेला दूसरे परिहार का माना जाता है, जो कि भादों की अमावस्या बाद छठी को लगता है।
हाँ। तो यहाँ का मेला बहुत चर्चित है। पहले यहाँ कहीं मेला नहीं लगता था। यहाँ पे जो नावें भर भर के बोलते हैं कि आते थे लोग दूर दूर से।
हाँ, पहले कोई साधन नहीं पुल का था, नाव से, लेकिन रिश्तेदारी बहन बेटियां सब रिश्तेदार आते थे, बहुत धुआंधार घर घर में रिश्तेदार नहीं।
अगर कभी उस मेले में जाने को मिलेगा, अभी तो मेला निकल चुका है, तो मेले की बहुत सारी एक कहानी है कि उस मेले को ए, क्या रोने वाला मेला भी कहा जाता है।
मिलने मिलने जुलने में सब कोई माताएं बहनें भेंट करती हैं, रोती भी हैं, प्यार से गले मिलती हैं, बस यही एक मिलन का।
हाँ हाँ हाँ। मतलब कहने का कि जब बहन बेटियां हैं अपने वहाँ मेले में सब इकट्ठा होते हैं, अपने माँ बाप से मिलती हैं, तो वहाँ रोना तो आ ही जाता है। तो जब वहाँ सब लोगों ने उसका रोना नाम रख दिया, तो इस नाम से भी वो चर्चित है।
हाँ, कहीं कहीं कोई कहता था कि रोने वाला मेला है वो।
हाँ, रोने वाला मेला भी उसको कहा जाता है। तो आ, आपको हम यहाँ पे हाँ, यहाँ पे यहाँ की पूरी तस्वीरें दिखाएं और भी कुछ लोग जो अगर यहाँ गांव के मिलेंगे हम उनसे भी बात करेंगे।
बहुत बहुत धन्यवाद सर जी।
और ये आपके बेटे हैं ये?
हाँ, ये मेरा बड़ा बेटा है जो कि त्रिलोकी नाम से एक मोटे दिमाग का है और बड़े प्यार बड़ा प्यारा ये लड़का मेरा पूरे डेरा का, क्योंकि पिछले वर्ष खो गया था, लेकिन छः रोज में मिला, लेकिन बहुत खोज किया, छः रोज में मिला, बड़ा प्यारा मेरा बच्चा।
हम्म हम्म। तो एक ऐसे बच्चे को हम आपको दिखा रहे हैं कि हमने पूछा दूसरों से कि बच्चे के विषय में, तो बच्चा थोड़ा सा दिमाग से वो है पर होशियार बहुत है और मेहनती बहुत है। और अभी तक ये बच्चे की जो है मतलब शादी ब्याह इस तरह तो नहीं हुआ है, पर ये बच्चे के अंदर गुण बहुत हैं।
नहीं किया
और इस तरह के लोगों को, क्योंकि आप देख सकते हैं कि आदमी अपना सुखी जीवन पाने के लिए शादी ब्याह करके लड़के बच्चे जब हो जाते हैं तो वो पूरी तरह से व्यस्त हो जाता है। पर यहाँ पे एक व्यक्ति ऐसे हैं जो ये इन ऐसे लोगों को ही एक महापुरुष कहा जाता है। ये काम सिर्फ काम से मतलब रखते हैं।
जी।
तो ऐसे बहुत सारे लोग आपको मिलेंगे, इस पे भी ऐसे लोगों पे आपकी दया दृष्टि बनी रहेगी। तो हमारा यही कहना रहेगा कि ऐसे लोगों पे आप दया दृष्टि बनाए रखिएगा। आपसे बात करके जगतपाल जी बहुत अच्छा लगा हमको, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
सर जी बहुत बहुत धन्यवाद आपके लिए, जो कि आपने हमारी जानकारी ली, और मैं बहुत आभार व्यक्त करता हूँ और आभारी रहूँगा आपका।
और।